chipkali एक ऐसा जीव जिसके बारे में सोचने मात्र से ही घिन आने लगती है। ये ना चाहते हुए भी हमारे घरों में पता नहीं कहाँ से आ जाती है और हमारे घर की दीवारों के कोनों, पेंटिंग्स, घड़ियों के पीछे अपना अड्डा जमा लेती हैं। इसे भगाने के लिए हम झाड़ू, चप्पल, डंडा पता नहीं क्या क्या इस्तेमाल करते हैं, लेकिन छिपकली है कि भागने का नाम ही नहीं लेती। बिन बुलाए मेहमान की तरह हमारे घर में ही रहती है। मैं भी इससे बहुत परेशान थी। फिर मैंने कुछ ऐसे उपाय अपनाए जिनसे अब मैं राहत महसूस कर रही हूँ और सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ। पहला आसान तरीका है मोर का पंख। मोर के पंख को हम आमतौर पर घर में सजावट के लिए प्रयोग करते हैं, लेकिन आप इसका उपयोग छिपकलियों को भगाने के लिए भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको मोर पंख को उस जगह लगा देना है जहां छिपकलियां आती हैं। छिपकलियां मोर से भय खाती हैं, जिससे उन्हें ये आभास होता है कि मोर कहीं आसपास है, इसीलिए वो वहाँ नहीं जाती। लेकिन सावधान, जिस दिन छिपकली को ये आभास होगा कि ये सिर्फ एक धोखा है, तो वो उसी मोर पंख पर बैठी मिलेगी। इससे बचने के लिए समय-समय पर मोर पंख को बदलते रहें, जिससे उसे आभास हो कि आज दूसरा मोर आया है। इसके अलावा एक तरीका और है। छिपकलियां भले ही कीड़े मकोड़े खाती हों, लेकिन उनमें बिना प्याज और लहसुन का तड़का लगाए। कहने का मतलब साफ है, इन्हें प्याज और लहसुन की गंध से नफरत है। इसलिए अगर इनके आने वाली जगह पर आपने प्याज के टुकड़े और लहसुन की कलियां रख दी तो ये वहां से दूर भाग जाएंगी। साथ ही इन्हें तेज मिर्ची वाला खाना भी पसंद नहीं आता। ये अपनी शक्ल की तरह स्वाद की भी फीकी होती हैं। अगर आप छिपकली को भगाना चाहते हैं तो काली मिर्च या लाल मिर्च के पाउडर को पानी में मिलाकर स्प्रे बोतल की हेल्प से उन जगहों पर स्प्रे कर दें जहां छिपकली आती हो। लेकिन हाँ, मिर्ची का स्प्रे करते वक्त खुद की सुरक्षा का ध्यान रखें, कहीं लेने के देने ना पड़ जाएं। और हाँ, कहाँ चले छिपकली भगाने के ये सभी उपाय तभी काम करेंगे जब आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।